हलो फ्रेंज फिर से आप सभी के हैं आपर सभागत है मेरे चैनल वोट्स न्यूपेस ओ फ्रेंज आइसके वीडियो में मैं फिर से एक बार रिव्यू करने वाला हूँ एम एए पाई का जो निव अपडेट आया है रेड मी नोठ 4 के लिए उसका और साथी सा वैज रूम के जो भी बग्स वगएरा है जोभी फीचर वगएरा है क्या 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 चल रहा है क्या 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 नहीं चल रहा है ऊभी तो इस पे दोस्तों आपको Android 5 मिल जाता है जो कि अभी तिक Redmi Note 4 पे officially available नहीं हुआ है उसी के साथ दोस्तों latest Mioe का update मिल जाता है और यहाँ पर आपको kernel भी मिल जाता है अभी दोस्तों हम बात कर लेते हैं दूसरे इसका feature के बारे में तो दूस्तों एस पे आपको जो भी न्योबडेट में feature आए है जो भी एप्स वगरा add किये गए है वह सारे एप्स वगरा ओर feature वगरा आपको इस पे मिल जाएंगे साथ यसाथ दोस्तो जो भी एक्स्ट्रा फीचर है जैसे की MIUI पाई के वो भी आपको इसमें मिल जाएंगे अब दोस्तो हम बात करते हैं यहाँ पर क्या-क्या चल रहा है क्या-क्या नहीं चल रहा है तो यहाँ पर दोस्तो स्टोक कैमेरा है वो फुली वर्की है यहाँ पर आप देखी सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पर ब्लू साइनिंग हो रहा है क्योंकि मेरा जो camera है वो थोड़ा सा बिगड गया है इस वज़े से यहाँ पर आपको थोड़ा सा blue blue दिख रहा है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर gcam भी आप इसमें use कर सकते हैं इवन अमरा जो night shot है वो भी work कर रहा है यानि कि आप इसमें fully working gcam को install कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दुसरे box की बात करते हैं दुसरे feature की बात करते हैं तो यहाँ पर दुस्तों वोल्टी है हो भी बिल्कुल इवर की है यानि कि इसमें आप जियो का sim लगा कि calling वगरा कर सकते हैं वीडियो calling भी कर सकते हैं यहां पर आप आद देखे सकते हैं कि call कोल जो है मेरा असने से लग गया है अब ही दोस्तों हम बात कर ले देए यहां पर notification पैनल में तो यहां पर दोस्तों जो भी torch का buck था वो भी fix हो गया completely और जो brightness का buck था वो भी fix हो गया तो आपको कोई भी उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी उसके बाद दोस्तों यहाँ पर रिंग टोंग में इस अपडेट में थोड़ी से प्रोब्लम थी तो वो मेंने फिक्स कर दी है कुछ लोगों को यह प्रोब्लम अगर होती है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो फीचर है यानि कि आपको फिंगर प्रिंट के साथ जो फेस डिटा है वो भी मिल जाता है और इस पर आप फुल स्क्रीन जेस्टर का भी यूज़ कर सकते है जो कि MIUI की हर रोम में आपको डिफॉल्ट मिल जाता है तो यहाँ पर आप फुल स्क्रीन जेस्टर है उसका भी यूज़ कर सकते है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते है ओट स्पोर्ट की और वाइफाई की तो ओट स्पोर्ट भी चल रहा है और वाइफाई भी चल रहा है आप दुस्तों बात कर लेते Bluetooth की तो दुस्तों नॉर्मली Bluetooth जो Connect हो जाता है आपके headphone के साथ भी Connect हो जाएगा पर उससे आप song वगरा जो है वो सुन सकते पर calling नहीं कर सकते calling पर बात नहीं कर सकते तो ये दुस्तों एक bug है इसका और reading mode है और दुसरा bug है दो ही बग आपको दूस्तों इसमें देखनों को मिलेंगे, बाकि यहां पर आप कोई से भी third party theme है, उसको भी apply कर सकते हैं, यहां पर आप देखे सकते हैं, आपको सिर्फ input का बटन है, वहां से input करना है, कोई से भी theme का जो mtz file है, उसको install कर लीजिए, और यहां पर आप अपने यूज कर सकते हैं, और थोड़ी से ring dong where आपको भी change कर दिया है, तो आपको बहतर experience पर मिलेगा आपको, तो दोस्तों यहां पर जो भी setting में बग था, जैसे कि हम कोई भी headphone या फे earphone को plug करते थे, तो यहां पर effect का कोई भी option नहीं आ रहा था, तो ओ भी मैंने अभी ठीक कर दि इंस्टोर करना है, तो simply आपको description में link मिल जाएंगी, अगर दोस्तों आपको नहीं पता इसको कैसे install करना है, तो आप मेरा group join कर सकते हैं, उसके भी link आपको description में मिल जाएंगी, तो वहाँ पर मैं आपको इसके कोई भी fixes वगरा है, कुछ भी add-on है, तो मैं वहाँ पर आपक बिक आलेना